अमेरिकन एरलाइन्स ने ख्राब मौसम ते स्टाफ दी कारण सैंक्डे उडाना रद कर देतियाने जी हाँ अमेरिकन एरलाइन्स ने सैंक्डे उडाना रद कर देतियाने ख्राब मौसम ते स्टाफ दी कारण ही उडाना रद कीतियां गईयाने जिस कारण जात्रियानू परेशान होना पैरिहा है सर्द हवामा कारण लास फोर्ट वर्थ विच उडाना दे पॉंचन दी गिनती बहुत ज्यादा काट गई है जिस कारण यात्री परेशान दिखाई दे रहे है चरलोट एंसी हब विच वी उडाना परवाबत होयाने इस कारण एथे भी बहुत सारी यात्रियानू परेशानी दा सामना करना पैरिहा है अमेरिकी एरलाइन्स ने जारी एक ब्यान विच किहा है कि मौसम दी खराबी कारण स्टाफ दी गिनती कट जान दे सिटे वजो दिखतादा सामना करना पैरिहा है हवावाजी ट्रेकिंग प्रोग्राम EDT फ्लाइट वेर अनुसार 460 उडाना रद कर देतिया गेया 460 उडाना रद हो चुकिया ने जिसनल जातरी परिशान ने जो कि कुल एरलाइन्स ओपरेशन दा स्तारा प्रतिशत बन दिया है इस तो इलावा तकरीबन 300 उडाना विच देरी भी होई है 300 उडाना दे विच देरी, 460 उडाना रद, जात्रियां दी परिशानी दा कारण बंचुकियां ने एक वारी फिर तो 10 दिन ने आ कि अमेरिकन एयरलाइन्स ने ख्राव मौसम ते स्टाफ दी काट कारण बहुत सारियां जाने के सैंकडे उडाना रद कर देतियां जस कारण यात्रियां नो परिशान होना पैरिया, सर्द हवावा कारण डिलास फोर्ट वर्थ विच उडाना दे पॉंचन दी गिंती पौद काट गई है चरलो टैंसी हब विच भी उडाना परबाबत होईयां ने, अमेरिकन एरलाइन्स ने जारे एक ब्यान वच किया है कि मौसम दी खरावी कारण स्टाफ दी गिंती काट जान दे सिट्टे वजो दिखतां दा समना करना पैरिया हवावाजी ट्रैकिंग प्रोग्राम, EDT फ्लाइट वेर अनुसार 460 उडाना रद कर देती हैं गियां जो कि कुल एरलाइन्स ओप्रेशन दा स्तारा प्रतिशत बंदिया ने इस तो इलाबा तक रीबन 300 उडाना विच देरी हो गई है